बिहार स्नातक स्कॉलरशिप 2022 का ऑनलाइन शुरू हो चुका है और लिंक भी यहाँ पे एक्टिव हो गया है, जिसमें आपको बता दें कि अगर आप BA, BSc, बीकॉम में इस बार एडमिशन लिए हैं या लेने वाले हैं, या पार्ट वन में पढ़ रहे हैं या पार्ट टू में पढ़ रहे हैं या पार्ट थ्री में पढ़ रहे हैं, आप सभी यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। गर्ल्स और बॉयज़ सभी का ऑनलाइन शुरू हो चुका है और लिंक भी यहाँ पे एक्टिव हो चुका है। तो आइए जानते हैं कैसे आपको ऑनलाइन करना है। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, सारी जानकारी यहाँ पे दे रहे हैं और सारे सवालों का जवाब आपका इस वीडियो में मिल जाएगा। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लेना ताकि एक भी अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको गूगल क्रोम खोल लेना है और बिहार हेल्प सर्च करना है और बिहार हेल्प डॉट इन खुलेगा। उसके बाद यहाँ पे स्कॉलरशिप खुलेगा, ठीक है। आपको बता दें कि एनएसपी के तहत आपको ग्रेजुएशन में भी अप्लाई होता है, ठीक है। तो हम एनएसपी के तहत ग्रेजुएशन में अप्लाई कैसे करते हैं, कैसे पैसा मिलता है, सब कुछ यहाँ पे ध्यान से आप समझिए कैसे आपको ऑनलाइन यहाँ पे करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एनएसपी स्कॉलरशिप लिखा हुआ है, इस पर आपको लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ से जो है आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। नीचे की ओर यहाँ पे हम लोग जाएंगे, यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। इतना तो आप समझ गए होंगे और इतना आप किए भी होंगे। अब यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, ठीक है, क्योंकि आपने रजिस्ट्रेशन किया नहीं है तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ग्रेजुएशन पास वालों के लिए अब चूज कैसे करना है बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन क्लिक करना है, सभी जाति के लिए ये है, लेकिन अगर आप शेड्यूल कास्ट हैं तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, और बाकी सभी जाति के लिए ओबीसी हो गए, जनरल हो गए, ठीक है, एसटी हो गए, ठीक है, लड़का लड़की सभी के लिए आपको ये सेलेक्ट करना है। अब यहाँ से आपको क्लिक करना है, ठीक है, ओके पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका इस तरीके का खुलकर आएगा। अब यहाँ पे देखिए ग्रेजुएशन वाले खास करके देखिए कैसे आपको ग्रेजुएशन में आपको पैसा मिलेगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि आप इसके लिए BSc बीकॉम में भी पढ़ रहे हैं, ठीक है, इसके स्टूडेंट हैं, पढ़ रहे हैं या एडमिशन लेने वाले हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे कैसे ऑनलाइन करना है। अब देखिए स्कॉलरशिप कैटेगरी में अगर आप ग्रेजुएशन के लिए भी अप्लाई करेंगे तो आपको पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप ही क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप पार्ट वन में पढ़ रहे हैं, पार्ट टू में पढ़ रहे हैं, पार्ट थ्री में पढ़ रहे हैं, या इस बार ग्रेजुएशन में आप एडमिशन लेने वाले हैं, ठीक है, रजिस्ट्रेशन हो चुका है, मेरिट लिस्ट आपका आने वाला है, तो भी आप यहाँ पे, ठीक है, पहले रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन ले लेना है, ठीक है। आगे देखिएगा, आपके बता रहा हूँ, पूरी जानकारी यहाँ पे दे रहा हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले तीनों डॉट पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
कंटिन्यू पे के बच्चों के लिए कोचिंग से भी सस्ता और डाउटनट पे हुआ पढ़ना आसान। क्लास टेन, क्लास इलेवन, क्लास ट्वेल्व सभी बच्चों के लिए सुरमा बैच लॉन्च किया गया है। अगर आपके आसपास या आपके बच्चे क्लास टेन या क्लास इलेवन या क्लास ट्वेल्व में है, बिहार बोर्ड से एग्जाम देने वाले हैं, तो पिछले टॉपर की तरह आपके बच्चे भी टॉपर बन सकते हैं। तो डाउटनट से जुड़े, क्योंकि इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको डाउटनट में मिल जाएंगे। साथ ही और सब्जेक्ट की तैयारी भी की जा रही है। डेली अपडेट, डेली आपको नोट्स, होमवर्क, टीचर स्किल्स सब कुछ यहाँ पे कराया जा रहा है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आज ही फॉर्म को फिल करें और जुड़ जाए डाउटनट से, अपने बच्चे को कैरियर को शेप दें। क्लिक करने पर सारे प्रोसेस आपके सेम हैं, ठीक है। स्कॉलरशिप कैटेगरी में आपको पोस्ट मैट्रिक ही यहाँ पे सिलेक्ट करना है। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो कि ध्यान देने वाली बात है, पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिए, आप लोग को मैं बार बार बोलता हूँ, उसके बाद ही कमेंट करें। कुछ लोग क्या करते हैं, वीडियो देखते नहीं हैं, कमेंट करते हैं, उससे क्या होता है आपका जवाब वहीं तक रह जाता है, आपको फिर दिक्कत हो जाती है फॉर्म भरने में। इसलिए पूरी वीडियो देखिएगा। देखिए स्कॉलरशिप कैटेगरी में आपको पोस्ट मैट्रिक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो भी आपको पोस्ट मैट्रिक ही सिलेक्ट करना है। अब देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन तो आप कर लेंगे, सारी डिटेल डालने के बाद रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। अब बारी आती है कि सर रजिस्ट्रेशन के बाद क्या करना है। रजिस्ट्रेशन के बाद तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, ठीक है। देखिए रजिस्ट्रेशन आपका हो गया, उसके बाद बैक आना है और फिर यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने अप्लाई का ऑप्शन आएगा, ठीक है। यहाँ पे से डायरेक्ट बैक आएंगे और ठीक है इस तरीके से फिर से बैक आएंगे। अब यहाँ पे देखिए अप्लाई फॉर फ्रेश का ऑप्शन आएगा रजिस्ट्रेशन के बाद, तो यहाँ पे आपको अप्लाई करना है। लेकिन अप्लाई कब करना है, अप्लाई अभी नहीं करना है, क्योंकि आप अभी रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो आपके मोबाइल पर ईमेल आईडी और पासवर्ड चला जाएगा और आपके जीमेल आईडी पे भी चला जाएगा। इसके बाद आपको 15 से 20 दिन का वेट करना है, ठीक है, 15 से 20 दिन का वेट करना है। अब यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, पार्ट वन, पार्ट टू, पार्ट थ्री में जो पहले से एडमिशन ले चुके हैं, पढ़ रहे हैं, तो आपको अपने कॉलेज से, ठीक है, ऑनलाइन करने से पहले आपको कॉलेज से जो है वो आपको वेरीफाई कराना होगा कि जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं उस कॉलेज का नाम जो है एनएसपी में चढ़ा होना चाहिए। तो ये कॉलेज से रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आपको कंफर्मेशन ले लेना है कि हाँ आपका जिस कॉलेज में एडमिशन है उस कॉलेज का इसमें नाम चढ़ा हुआ है या नहीं। अगर आपके कॉलेज का नाम चढ़ा हुआ है तो 15 से 20 दिन के बाद ऑटोमेटिक आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आप अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने के बाद पूरा प्रोसेस आपका ख़त्म हो जाता है और उसके बाद पैसे आने की बारी आती है, ठीक है। अगर आप इस बार एडमिशन ले रहे हैं, इस बार एडमिशन ले रहे हैं BA, BSc, बीकॉम में, ठीक है, या एडमिशन ले चुके हैं तो भी आपका सेम प्रोसेस है, आपको उसी तरीके से कॉलेज का नाम चेक करना है। अभी आपको सभी को रजिस्ट्रेशन करना है, अभी अप्लाई कोई नहीं करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के 15 से 20 दिनों के बाद ही सारी प्रक्रिया जो है वो करनी है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। उसके बाद सारी जानकारी जैसे जैसे अपडेट होगा, जैसे जैसे आपको रिन्यूअल करने का आएगा, सब कुछ इस चैनल पे आपको बताता रहूँगा, ठीक है। सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर कर दो, सारी जानकारी इसमें समझा दी गई है। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है, तो टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर लें ताकि आपको किसी तरह की समस्या ना हो। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching this video. Video को शेयर जरूर करें।